आप सब का बहुत-बहुत स्वागत साथियों इंडिया गठबंदन अपना पहला चुनाव लड़ने जा रहा है पहला मैच खेलने जा रहा है 18 जनवरी को होने वाला चंदीगण मेर चुनाव कोई आम चुनाव नहीं है ये इस देश की राजनीती की तकदीर, तस्वीर, दशा और दिशा बदलने वाला चुनाव है और ये चुनाव हमारा मानना है कि आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव की नीव रखेगा इंडिया गठबंदन बतोर गठबंदन पहली बार चुनाव के रण के मैदान में भाजपा का सामना करने जाना है और ये चुनाव इंडिया बनाम भाजपा के पहले मैच के पहले चुनाव के नाम से जाना जाएगा हमारा ये मानना है कि इंडिया गठबंदन पूरी मजबूती से चंदीगंड मेर चुनाव लड़ेगा और एक एतिहासिक निरनायक जीत दर्च कराएगा आप इस आम चुनाव इस चंदीगंड मेर चुनाव को कोई साधारन आम चुनाव मत मानिये ये एक ऐसा चुनाव है जिसमें पहली बार मुकाबला सीधा इंडिया बनाम भाजपा होने जा रहा है और हमारा ये मानना है कि जीत दर्च कराने के बाद इंडिया गटवंदन का ये जीत रूपी रथ चंदीगंड तक ही सीमित नहीं रहेगा ये कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी और मनिपूर से लेकर मुंबई तक जाएगा जब-जब टीम इंडिया का सामना देश की दुनिया की किसी भी टीम से हुआ हमेशा भारतवासियों ने टीम इंडिया को जिताया हमारा ये मानना है कि 18 जन्वरी के चंदीगर चुनाव में भी भारतवासी एक जुठ होकर इंडिया को जिताएंगे और इस चुनाव के उपरांत स्कोर कार्ड होगा इंडिया एक भाजपाश शून ने हमारा ये मानना है कि इंडिया गटबंदन की 18 जन्वरी को होने वाली क्लीन स्वीप के बाद ये एक 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए आगाज होगा इंडिया गटबंदन का भाजपा से पहला मुकाबला जो 18 जन्वरी को होने जा रहा है ये 2024 के लोकसभा चुनावों का आगाज होगा कर्टन रेजर होगा और ये एक टोन सेट करेगा कि आने वाले जो भी चुनावी मुकाबले होंगे इंडिया बनाम भाजपा उसके क्या नतीजे होंगे मेरा ये मानना है कि ये एक और बड़ी चीज साबित करेगा वो ये है कि जब इंडिया गटबंदन मिलकर चुनाव लड़ता है तो एक और एक दो नहीं एक और एक ग्यारा होता है ये चंदी गट का अठारा जन्वरी का चुनाव सिद करेगा और इसके संदेश इसका मेसेज जो जीत का इंडिया गटबंदन की जीत का मेसेज होगा ये देश के कोने कोने तक पहुंचेगा लोगों को जो आज एक ताना शा निकम्मी भाजपा सरकार से मुक्ती चाहिए उसकी एक आस लोगों के मन में जगाएगा कि अगर इंडिया गटबंदन एक जुट होके चुनाव लड़ता है तो इंडिया गटबंदन ही वो चुनाव जीतता है और इंडिया से जो जो टकराएगा वो चूर-चूर हो जाएगा ये मेसेज इस चुनावों से अवश्य निकलेगा अठारा जन्वरी को चंदीगड में भारतिय जन्ता पार्टी की जो आज निकम्मी और तानाशा बादशाहत है उससे चंदीगड के लोगों को चुटकारा मिलेगा इंडिया गठबंदन वो चुटकारा दिलाएगा और 2024 में केंद्र में बैठी तानाशा और निकम्मी भाजपा सरकार से भी देश की जन्ता को इंडिया गठबंदन ही शुटकारा दिलवाएगा तो आने वाला ये चुनाव बेहद निरनायक होने जा रहा है और हमारा ये मानना है कि इंडिया गठबंदन का पहला मुकाबला पहली चुनावी फाइट जो भाजपा से 18 जन्वरी को होने जा रही है ये 2024 के चुनाव का आगास करेंगी इसके संदर्ब में कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं ये क्या इसका कि अन्हार बड़े का सब्सक्राइब नावी फाइट का दूप का दूप कवाल अपनी गठबंदन है जिसमें देश की तमाम पार्टियों ने राजनेतिक दलों ने राजनिताओं ने अपनी व्यक्त इतिगत मध्भेद मनभेद दरकिनार करकर साथ आने का फैसला लिया देशित में फैसला लिया अब सीटों का बटवारा कौनसे राज्यों में होगा कौनसे में नहीं होगा कौनसे राज्यों में रन्नीती के तहत साथ आकर लड़ा जाएगा और कौनसे राज्यों में रन्न पर non-stop regular commentary करना उचित नहीं है, मैंने पहले भी कहाता कि जैसे cricket match में आप देखते हैं कि ball by ball commentary होती है, seed sharing की बातचीत में, समभाद में इस प्रकार से ball by ball commentary नहीं हो सकती, वो संभव नहीं है, लेकिन जैसे ही कोई मर्तवपून फैसला लिया जाएगा, उसकी जानकारी अवश्य आप सबसे साजा करेंगे. But is this outcome of which Arvind Kej was meeting with Rahul Gandhi and Malika Arjun Khadgye at Mr. Khadgye Khargye? देखे, मेरे नेता और दिल्ली के मुख्यमंत्री आदर्नी अर्विन केजरिवाल जी की एक बहुत ही मर्तवपून बैठग, Congress के राश्टी अधियक्ष मलिका अर्जुन Khadgye साब और Congress Party के बड़े नेता राहुल गांदी जी के साथ हुई, बैठग बहुत ही मर्तवपून है, उसमें कई विश्यों पर चर्चा हुई, और साथ आकर चुनाव लड़ने का जो संकल्प है, वो और मजबूत हुआ, मेरा अपना ये मानना है कि अगर इंडिया गठबंदन की पार्टियां और खास करके ये दो पार्टियां साथ आती है, तो भाजपा के लिए एक और एक दो नहीं, एक और एक 11 का, जो हमारी ताकत है वो एक और एक 11 हो जाएगी, उसका सामना भाजपा को करना पड़ेगा, मैं किसी अन्य निता ने कोई टिपनी करी उस पर कोई और टिपनी नहीं करना चाहता जिसने जो टिपनी करी वो उसको मुबारक जैसा कि मैंने कहा कोई शक्स कोई टिपनी कर रहा उस पर मैं टिपनी करूँ मुझे मैं इन सारी चीजों से बचता हूँ मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि अर्विंद केजरिवाल जी प्रभू श्री राम के परम भगत हैं और वे अपने जीवन का कोई भी बड़ा काम है या कोई नए काम की शुरुवात करते हैं तो बजरंग बली के और प्रभू श्री राम के चर्नों की धूल अपने माथे पर लगा के करते हैं उन्होंने दिल्ली में श्रवन कुमार बनके हजारों बड़े बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा करवाई उन्हें वारन अनसी से लेकर दर्बार साप से लेकर अजमेर दर्गा शरीव तक हर जगा मत्था टकवाया वहाँ पर उनके दर्शन करवाए और मैं किसी अन्य नेता द्वारा अर्विंद केजरिवाल जी पर लगाये गई आरोप या इस पर टिपड़ी करना उचित नहीं समझता मुझे नहीं लगता कि हमें किसी और नेता से सर्टिफिकेट लेने के आवश्यक्ता है मैंने जो जवाब देना था मैंने दे दिया इस विशेट अब ही मुझे ऐसी कोई जानकारी नहीं है और जैसी कोई जानकारी आईगे आपको बताएंगे जब आएगा तो आपको बताएंगे उस पर भी वकीलों से चर्चा हो रही है आपको अठाटारा तारीके और करीब आके अवश्यक्ता पर भी जो फैसला पार्टी लेगे मानने मुख्मंत्य जी लेंगे अपने वकीलों से सलाह करकर उस बारे में भी बताये जानकारी मैं प्रेजरे फ्रेडमरी अर्थित मत्ट प्रेडै लोफ ये और कि लुए अँनर हे लिए व्कृटलि वेडाती वि अब निए लखस भी जी तुम् संस donating लिए कि अंप जालब जालिक देद्ट इस कर दो लिमाडिश निम्ट इस कुछ ऐख मेज निम्मे टूसने के दिवार्ड़ मेजने में, धूजरी रूजी। दिस थे कुछिरित में जाड़ कि श्मेर श्या निय। दूजीटर्ध कि अंपर श्या अमाज़ देख alखिट अधू, that was very very significant it has further strengthened our collective resolve to save India and to come together to ensure the departure of a incompetent corrupt and dictatorial regime led by the BJP that's the only thing that I'd like to say vis-a-vis that meeting thank you so much you